हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं परितोष साबरिया, Cric Life से मैं अब एक बार आपके साथ फिर से जुड़ा हूं और हम आज बात करेंगे इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड का जो सेकेंड टी ट्वेंटी है जो कल खेला जाने वाला है उसके प्रीव्यू को लेकर। हम काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे, कैसा रहने वाला है, what to expect from that tomorrow match, हमारे लिए वो ये वनडे ये टी ट्वेंटी सीरीज़ का क्या रिलेवेंस है और क्या कॉम्बिनेशन हो सकता है और बहुत सारी चीज़ें इस बातों के अराउंड। और बिकॉज आज के डेट पे इंडियन क्रिकेट में काफ़ी कुछ चल रहा है, जैसा कि आप लोग को पता है कि हमारी सिलेक्शन कमेटी पूरी की पूरी चेंज कर दी गई है और काफ़ी सारी बातें हो रही है कि ड्यूअल कैप्टनशिप भी होगी, टी ट्वेंटी के लिए अलग, वनडे के लिए अलग, और या शायद रेड बॉल और वाइट बॉल में स्प्लिट कैप्टनसी होगी। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें आ रही हैं और उसी के चलते ये जो कल का मैच है और ये जो सीरीज़ चल रही है, इससे काफ़ी सारी चीज़ें या काफ़ी सारे इंडिकेशंस हमें मिलने वाले हैं आगे आने वाले समय के लिए। तो एक बार आगे बढ़ने से पहले मैं आपको अपने इंडियन टीम का स्क्वाड बता दूं जो टी ट्वेंटी टीम के लिए ये सीरीज़ के लिए चुनी गई है। hardikpandya के जो जो कि कैप्टन है, Rishabh Pant vice captain, Ishan Kishan, Shubman Gill, Deepak Hooda, Surya Kumar Yadav, Sanju Samson, Washington Sundar जो कि काफ़ी टाइम बाद अपनी इंजरी से कमबैक कर रहे हैं, युजवेंद्र चहल, अर्शदीप सिंह, उमरान मलिक जो कि सब लोग बात कर रहे हैं अपने फास्ट बॉलिंग के सेंसेशन है, fastest bowler of currently in India, जो कंसिस्टेंटली कंसिस्टेंटली 150 के ऊपर डाल रहे हैं, उन्हें देखना बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। उसके साथ जो हमारे बाकी के बॉलर्स हैं, मोहम्मद सिराज, हर्षल पटेल, भुवनेश्वर कुमार और कुलदीप यादव, जो वापस सब लोग कह रहे हैं कि यूजी और कुलदीप की जोड़ी हमें साथ पे देखने मिलेगी। तो सबसे हॉट टॉपिक और इंटरेस्टिंग टॉपिक जो कि आप और मैं आज के टाइम पे तो अभी फ़िलहाल ये बताना बहुत ही मुश्किल है कि hardikpandya इस समय क्या सोच रहे हैं या कोच वीवीएस लक्ष्मण क्या सोच रहे हैं, क्या कॉम्बिनेशन होगी, बिकॉज ये सारे प्लेयर जो भी सिलेक्टेड सिलेक्ट हुए हैं ईजिली वॉक इन करते हैं इलेवन में। इट ऑल डिपेंड्स कि वो क्या कॉम्बिनेशन खिलाना चाहते हैं और आगे चलते हुए टी ट्वेंटी के देखते हुए hardikpandya एज अ कैप्टन और लक्ष्मण एज अ कोच, उनकी क्या सोच है। अब ये नहीं कह सकते कि ये ये ही दोनों लॉन्ग टर्म हमारे थिंक टैंक का पार्ट होंगे, क्या वो ड्यूअल कैप्टनशिप एक्चुअली में इम्प्लीमेंट की जाएगी, बट बहुत हद तक ये माना जा रहा है कि hardikpandya ही हमारे टी ट्वेंटी के कैप्टन होंगे। तो जहाँ तक मुझे लग रहा है प्रोबेबल 11 जो मतलब मेरा पर्सनल व्यू है, आप सभी वापस आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में जाके कि आपको क्या लगता है ये टी ट्वेंटी कल के मैच के लिए प्रोबेबल 11 क्या हो सकती है। तो opening will be Ishan Kishan and Shubman Gill. Deepak Hooda को नंबर थ्री का स्लॉट मिलना चाहिए बिकॉज कहीं ना कहीं हम हम वो ऐसे प्लेयर्स डेवलप करना चाहते हैं जो बॉलिंग भी करे, बिकॉज आज के डेट पे जो हमारे टॉप ऑर्डर बैटिंग लाइनअप है वहाँ पे there is no player who can contribute with the ball. So Deepak Hooda जो टी ट्वेंटी में भी थे उन्हें एक ही मैच मिला, तो मुझे लगता है उन्हें मौका मिलना चाहिए और top order is the best suited for him according to me. Surya Kumar Yadav number four तो उनके लिए गिवन है, the kind of form he is in.
Hardikpandya number five पे आएँगे। उसके बाद संजू सैमसन, जो ऐसा लग रहा है जो एक दिनेश कार्तिक का जो फिनिशिंग रोल था, हालाँकि संजू सैमसन ने अपने आईपीएल फ्रेंचाइज में या इंडिया के लिए हर पोजीशन पे बैटिंग की हुई है, बट मुझे लगता है कि गिवन आज के डेट पे जो कॉम्बिनेशन, because Ishan Kishan, Shubman Gill और दीपक हुड्डा वो नीचे नहीं आ सकते, बट संजू, संजू सैमसन इतने वर्सटाइल प्लेयर हैं जो कोई भी पोजीशन पे बैटिंग कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि नंबर फोर उनके लिए बहुत अच्छा होगा, क्योंकि हालिया समय में उन्होंने अपने गेम को ढाला है उस तरीके से, गेम की सिचुएशन को अडाप्ट करते हुए। वनडे में हमने देखा उन्होंने काफ़ी सारे गेम्स भी फिनिश किए हैं। तो संजू सैमसन नंबर चार पे आएँगे, which will be a very good, ताकि वो एंड में बड़ी हिटें भी लगा सकते हैं। और वो स्पिनर्स को भी, हालाँकि उन्हें थोड़ी तक, थोड़ी तकलीफ हुई है, तो इस सोधी के अलग उनके साथ जो उनका चैलेंज रहेगा, which will be very interesting to watch again Ish Sodhi and Mitch Santner. तो मेरे हिसाब से संजू सैमसन होने चाहिए टीम में। देन उसके बाद बॉलिंग लाइनअप, तो उसमें से जो तीन शॉर्ट शॉट खेलेंगे जो मुझे लगता है उसमें से है युजवेंद्र चहल, उमरान मलिक, जिन्हें हमें देखना पड़ेगा। अभी ये समय आ गया है कि हमें फास्ट बॉलर्स डेवलप करने होंगे, specially in the white ball cricket. तो Umran Malik definite starter for me. उसके साथ हर्षल पटेल जो कि टी ट्वेंटी स्क्वाड में थे हमारे वर्ल्ड कप के लिए, उन्हें एक भी मैच नहीं मिला था एंड कहीं ना कहीं उन्हें ये फॉर्मेट का स्पेशलिस्ट भी माना जा रहा था and he is also very handy with the bat, so to give that batting depth Harshal Patel will be there. हाँ सॉरी, संजू सैमसन के बाद जो नंबर सात पे आएँगे वो होंगे हमारे वॉशिंगटन सुंदर, जो शायद कहीं ना कहीं अश्विन के रिप्लेसमेंट देखे जाएँगे। वो काफ़ी टाइम तक इंजरी की वजह से बाहर थे, जो उनके एंकल इंजरी हुई थी। तो Washington Sundar straight away is a very good option, क्योंकि वो पावर प्ले में भी बहुत अच्छी बॉलिंग करते हैं and he is a very handy with bat, जो हमने ऑस्ट्रेलिया में ही पहले टेस्ट सीरीज में हम देख चुके हैं। एंड डोमेस्टिक क्रिकेट में भी उन्होंने काफ़ी अच्छे बैटिंग परफॉर्मेंसेस दिए हैं और उनके आईपीएल फ्रेंचाइज के लिए भी he is you know a very valuable player. So Washington Sundar definitely should be in the team. Yuzvendra Chahal हमारे सेकेंड स्पिनर होंगे। Arshdeep Singh, Umran Malik and Harshal Patel will form part of our bowling. Now the players who are left out, I think Kuldeep Yadav और युजवेंद्र चहल के बीच में uh, चयन रहेगा, बट आई थिंक आज के डेट पे Yuzvendra Chahal will go ahead of Kuldeep Yadav. Bhuvneshwar Kumar अभी पूरा वर्ल्ड कप खेले, उसके पहले काफ़ी सारी सीरीज भी खेले, सो हमें उनका गेम पता है और टीम को भी पता है कि वो क्या टेबल पे लेकर आते हैं टीम के लिए। तो आइडियली हमें दूसरे प्लेयर को अभी ट्राई करना चाहिए। जहाँ तक कि T twenty four world cup का सवाल है, मुझे नहीं लगता भुवी उस, उस स्क्वाड में रहने वाले, तो आइडियली अभी ये टाइम है कि हम दूसरे प्लेयर को देखें। मोहम्मद सिराज और हर्षल पटेल के बीच में स्विच रहेगा, but I think Harshal Patel will start ahead of him. Umran Malik, जैसा मैंने आपको बोला कि has to come in the first place, so ये हमारी ग्यारह है।
देखते हैं कि कल एग्जैक्टली hardikpandya क्या सोच लेकर आते हैं और क्या कॉम्बिनेशन वो ट्राई करना चाहते हैं। Opening spot will be very difficult because मैंने, अगर आपने नोटिस किया हो तो मैंने ऋषभ पंत का नाम नहीं लिया इस 11 में, बिकॉज आज के डेट पे जो उनका यू नो अब तक परफॉर्मेंस रहा है टी ट्वेंटी में, मिडिल ऑर्डर में गिवन hardikpandya और सूर्य कुमार यादव दोनों हैं, नहीं लगता मुझे आज के डेट पे उनकी मिडिल ऑर्डर में ये वाले स्क्वाड में जगह बन रही है। और रही बात ओपनिंग की, तो हमारे पास इसमें ईशान किशन और शुभमन के दो स्पेशलिस्ट ओपनर है। तो ideally ideally speaking Rishabh Pant may get a third game, but to start with ideally मेरे हिसाब से ये लाइनअप होनी चाहिए going to the second T twenty. But Rishabh Pant का ओमिशन मतलब हालाँकि उन्हें वाइस कैप्टन का नाम दिया गया है इस मैच टूर्नामेंट के लिए, हमने बहुत कम देखा है कि जो वाइस कैप्टन है वो बाहर बैठा है। बट लेट्स सी अगर hardikpandya की कुछ अलग सोच है, उनका क्या कम्युनिकेशन होता है ऋषभ पंत के साथ और वीवीएस लक्ष्मण की क्या सोच होती है। It will be very interesting to see, जो हमें एक्चुअली कल सुबह ही पता चलेगा। बट क्या मैच होगा कल? बिकॉज द वेदर है, उसका फोरकास्ट भी है कि सेकेंड मैच भी काफ़ी हद तक बारिश के आने की संभावना है, लेकिन जहाँ पे ये जो सिटी में मैच हो रहा है न्यूजीलैंड में, वहाँ पे क्लाइमेट बहुत जल्दी चेंज होता रहता है। तो let's hope we get the match and it is not a wash out, because we really want to see you know specially the combination and the new players who are coming into the setup, वो किस तरीके से टीम को आगे लेके जाते हैं, और hardikpandya की कैप्टनसी भी एक देखने वाली होगी। सो लेट्स होप ये तीन मैच की सीरीज दो मैच की ही बची है, वो सिर्फ एक मैच की ना रह जाए, ताकि दूसरा मैच हम चाहते हैं कि हो। तो ये आ, मैच में देखते हैं। और न्यूजीलैंड की बात अगर हम करें, they are coming with a very strong side. Almost जो उनकी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जो साइड खेली थी वही है। एक नोटिसेबल ओमिशन है, वो है ट्रेंट बोल्ट का। उसकी जगह उनके एक बॉलर आए हैं Tickner, who is also very tall and fast, and it is a very interesting you know देखते कि वो किस तरीके से अगर उन्हें ग्यारह में जगह मिलती है तो वो किस तरीके से परफॉर्म करते हैं। Otherwise they are going ahead with the same batting lineup and it will be a very very tough test for our uh, young and new uh, Indian squad which is you know expected to play tomorrow. So uh, let's see how it goes for us. मैं आपसे फिर से जुड़ूंगा uh, ये मैच का प्रीव्यू और एनालिसिस, पोस्ट मैच एनालिसिस लेकर, और देखते हैं हमें क्या इंटरेस्टिंग फैक्ट्स मिलते हैं यहाँ से। होपफुली uh, हम जीत के साथ वापस आएंगे। और uh, तब तक के लिए प्लीज़ अगर आप भी, आप भी बताइए कि आपका क्या व्यू है कल के इलेवन के ऊपर, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, please support me. Thank you, take care, bye.